क्या वो मूवी, क्या वो आक्शन, क्या वो सिनेमेटोग्राफी, क्या वो स्टोरी लाइन, क्या वो सस्पेंस, क्या वो क्लाइमैक्स क्लाइमैक्स मैं तो हिल ही गया मैं तो, बात करते हैं आगे तो, well hello मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकाद बार बार होगी विक्रांत रोना नाम से एक Adventure, Thriller, Mystery वाली मूवी आई है कन्नडा इंडस्ट्री के तरफ से और डैम इसका क्लाइमाक्स बहुत दिनों बाद एक ऐसा क्लाइमाक्स देखने को मिला जो पूरे मूवी का सबसे बेस्ट पार्ट था जी हाँ, ये जो फिल्म है विक्रांत रोना, आई मिन विक्रांत रोना ना ये थोड़ी सस्पेंस, थोड़ी भूतिया, थोड़ी थ्रिलर स्टोरी है जिसे आप fictional fantasy मूवी भी कह सकते हो क्योंकि originality का इस मूवी से दूर दूर का संबंध नहीं है देखो वैसे देखा जाये तो इस फिल्म का बजेट बहुत मैसिव नहीं है RRR KJF के तरह ये बस 95 करोड में बनी फिल्म है शमशेरा के बजेट से भी कम लेकिन इस फिल्म को overall देखने के बाद आपको यकिन नहीं होगा कि ये सिर्फ 95 करोड की फिल्म है इस फिल्म की विजुवल्स, VFX और सिनेमेटोग्राफी आपको हमारे इंडियन फिल्म इंडूस्ट्री का one of the best experience देगा इस फिल्म की कहानी लगबग 50-60 साल पहले की है जो एक गाउं से जुड़ी हुई है जहां कुछ unexpected events हो रहे है और उस event को संभालने और सुलजाने के लिए होती है विक्रांध रोना की entry और वहां से होती है असली suspense की शुरुवात जो suspense आखिर तक बना रहता है So more on, it is one of that film जो आपको suspense वाले genre में बहुत पसंद आएगी इस फिल्म में thriller और suspense के साथ साथ थोड़ा horror element भी है कुछ एक जगा तो एकदम jump scare moment है and इस फिल्म का music and bgm आपको उस suspense, thriller and horror का feel करवाता है उपर से किच्चा सुदिप सर की acting और उनकी आवाज यार आवाज से याद आया कही कही न मुझे ऐसा लगता था कि यार इनको सलमान खान ने डब तो नहीं किया है वही tone, वही बोलने का style आप देखोगे तो आप जरूर notice करोगे same चीज अब अगर film, story, plot, concept से लेकर climax तक अच्छी हो तो उसकी चूटी मूटी गलतिया कही न कही चिप जाती है या कह सकते है कि नजर अंदाज हो जाती है तो इस film में भी बहुत कुछ ऐसी एक बाते है जिससे एक आम इंसान या audience को फरक नहीं पढ़ने वाला climax देखने के बाद क्यूकि starting से लेकर end तक आप इस film को enjoy करने वाले हो हो सकता है कि starting में याने first half में आपको movie ना समझ में आए कही कही पर आपको ये movie slow भी लगेगी even मुझे भी लगी even इस film का जो tone है न वो काफी dark है उपर से 3D में है movie तो और भी जादा dark लगती है तो कुछ एक scene में बहुत जादा confusion भी हो सकता है लेकिन other half में आपको समझ में आएगा कि वो build up कितना जरूरी था कही कही पर आप confused हो जाओगे साला ये चल क्या रहा है किस पर भरोसा रखा जाए but wait for it डोस्तो wait for it patience रखो last में आपको सुकून मिलेगा last के climax scene ने जो फाड़ा है न बॉस that's the moment मुझे लगा कि यार यहा हुआ है अपना पैसा वसूल और theater के बाहर आने तक इसका music, इसकी story, इसका climax आपके दिमाग में घूमता रहेगा overall अगर कहूँ तो अगर आप थोड़ा सा patience रख कर और थोड़ा समझ कर इस film को देखोगे तो आखिर में ये film आपको निराश नहीं करेगी सी मुझे कोई problem नहीं है जैकलीन से बट मैं एक suspense, thriller कम adventure movie देखने गया था जिसमें बस मुझे ये डर था कि romance या love के चक्कर में movie का original plot छोड़ कर कुछ और ही न दिखाने लग जाए बट thankfully movie अपने storyline पर पूरी तरह जमी हुई थी और मुझे पसंद आई overall ये एक one time watch movie तो जरूर है बस इसकी length कम हो जाती या दो गाने कम भी डाल दिये होते तो भी चल जाता क्योंकि गाने एकदम सो सो है एक दो को छोड़ कर जिसका film के साथ connection नहीं बन पाता मेरी तरफ से इस film को 3.5 out of 5 stars मिलते है अगले वीडियो में बाई